हे गाइस नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes के प्यारे से यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। गाइस आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा बारह की भौतिक विज्ञान मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक बोर का परमाणु मॉडल प्यारे बच्चों, और साथ में हम देखेंगे हाइड्रोजन के लिए बोर का जो परमाणु मॉडल था वो क्या था, वो देखेंगे प्यारे बच्चों। तो उम्मीद है कि आपने पिछला वाला वीडियो जरूर देखा होगा। यदि आपने पिछला वाला वीडियो नहीं देखा तो वो वीडियो जाके आप जरूर देखिएगा प्यारे बच्चों। और चैनल पे नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं प्यारे बच्चों। बोर का पहला परमाणु मॉडल क्या था, आखिर बोर के परमाणु मॉडल की जरूरत क्यों पड़ी? तो प्यारे बच्चों, रदरफोर्ड की मॉडल में जो कुछ कमियां रह गई थी, रदरफोर्ड के मॉडल में, रदरफोर्ड के जो परमाणु मॉडल दिए थे उनके मॉडल में कुछ न कुछ कमियां रह गई थी प्यारे बच्चों। वो भी कमियां हमने पिछले वाले वीडियो में बात किया था। तो उन्हीं कमियों को दूर करने के लिए, उन्हीं आपत्तियों को दूर करने के लिए बोर ने जो है सन उन्नीस सौ तेरह में, सन उन्नीस सौ तेरह में मैक्स प्लांक के क्वांटम सिद्धांत के आधार पर एक मॉडल प्रस्तुत किए, जिसे हम बोर का मॉडल कहते हैं। एक, एक बार फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं प्यारे बच्चों, बोर के परमाणु मॉडल की आवश्यकता क्यों पड़ी थी, प्रश्न ये है। तो प्यारे बच्चों इसका जवाब है रदरफोर्ड के द्वारा दिया गया जो परमाणु मॉडल था उसमें कुछ आपत्तियां रह गई थी, उसमें कुछ कमियां रह गई थी। तो रदरफोर्ड के द्वारा दिए गए मॉडलों में मॉडलों में जो कमियां थी उनको दूर करने के लिए रदरफोर्ड ने सन उन्नीस सौ तेरह में एक मॉडल प्रस्तुत किया जो कि क्वांटम सिद्धांत पर आधारित है प्यारे बच्चों। अर्थात मैक्स प्लांक के क्वांटम सिद्धांत का प्रयोग करके इन्होंने अपने सिद्धांत को क्या किया था, प्रतिपादित किया था प्यारे बच्चों। आइए अब हम उन्हीं सबको समझेंगे कि आखिर इनका सिद्धांत क्या है। सबसे पहला सिद्धांत था, सबसे पहला सिद्धांत था प्यारे बच्चों कि बोर ने बताया कि जो इलेक्ट्रॉन होता है, इलेक्ट्रॉन जो होता है वो नाभिक के चारों तरफ या परमाणु के अंदर एक निश्चित कक्षा, निश्चित कक्षाओं में चक्कर लगाता है, वह सभी कक्षाओं में चक्कर नहीं लगाता है प्यारे बच्चों। और चक्कर लगाने के दौरान वह अपनी ऊर्जा को खोता नहीं है। ये उनका सबसे पहला कथन था। यहां लिखा गया प्यारे बच्चों कि इलेक्ट्रॉन लगातार बिना ऊर्जा खोए, अर्थात इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा में कोई लॉस नहीं हो रहा था प्यारे बच्चों। यानी कहने का मतलब है कि अगर इलेक्ट्रॉन इस कक्षा में घूम रहा है तो इस इलेक्ट्रॉन इस कक्षा में घूम रहा है तो बोर भैया बताए कि इलेक्ट्रॉन इस कक्षा में घूमता रहेगा, घूमता रहेगा, परंतु ये अपने ऊर्जा को खोता नहीं है। अर्थात, अर्थात अगर इलेक्ट्रॉन अपनी ऊर्जा को नहीं खो रहा है, इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा में कोई हानि नहीं हो रहा है, तो इससे यह निष्कर्ष निकल रहा कि इलेक्ट्रॉन अपनी ऊर्जा से चक्कर नहीं लगा रहा है, इसलिए इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा में हानि नहीं हो रहा है प्यारे बच्चों। यानी इसका मतलब है कि वो जिस कक्षा में चक्कर लगा रहा है उस कक्षा की एक निश्चित ऊर्जा होगी, उस ऊर्जा से वो चक्कर लगा रहा है। इलेक्ट्रॉन अपनी ऊर्जा से चक्कर नहीं लगा रहा है। ये देखिए, इलेक्ट्रॉन लगातार बिना ऊर्जा खोए अपनी अनुमत कक्षाओं में घूमता रहता है और प्रत्येक कक्षा की ऊर्जा निश्चित रहती है। इन्हें ऊर्जा स्तर भी कहते हैं। इन्हें क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? ऊर्जा स्तर कहते हैं, एनर्जी लेवल कहते हैं। भैया ध्यान से देखिएगा, आइए हम इनको समझते हैं एक डायग्राम के माध्यम से। ध्यान से देखिएगा, हमने कहा कि ये कोई नाभिक हो गया, ये कोई नाभिक हो गया और नाभिक के चारों तरफ ये कोई कक्षा हो गया, एक कक्षा, ये दूसरा कक्षा हो गया और ये तीसरा कक्षा हो गया, ये आपका चौथा कक्षा हो गया, ठीक, ये हो गया। तो ये आपका क्या है? नाभिक है। ये क्या है प्यारे बच्चों? नाभिक है। और ये ये पहली कक्षा को हम के से व्यक्त कर रहे हैं, दूसरी कक्षा को यल से, तीसरी क, तीसरी कक्षा को यम से, एकाक कक्षा और बना लीजिए तो उसे आप यन से व्यक्त कर देंगे प्यारे बच्चों, या हम कहते हैं इन्हें पहली कक्षा यन बराबर एक से व्यक्त कर सकते हैं, या इनको यन बराबर दो से व्यक्त कर सकते हैं, या इनको यन बराबर तीन से भी व्यक्त कर सकते हैं प्यारे बच्चों। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि सभी कक्षा को हम किसी न किसी अक्षरों से व्यक्त कर रहे हैं, या अक्षरों से व्यक्त करें या संख्याओं से व्यक्त करें, वो उनकी क्या कहलाती है? कक्षा कहलाती है। अब जैसे देखो, अगर अगर इलेक्ट्रॉन यहां इस कक्षा में चक्कर लगा रहा है, इलेक्ट्रॉन इस कक्षा में अगर चक्कर लगा रहा है प्यारे बच्चों, तो इलेक्ट्रॉन अपनी ऊर्जा से चक्कर नहीं लगाता। अर्थात इलेक्ट्रॉन अगर इस कक्षा में चक्कर लगा रहा है तो इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा में कोई लॉस नहीं होता। ये बोर ने बताया था कि इलेक्ट्रॉन लगातार बिना ऊर्जा खोए अपनी अनुमत कक्षाओं में क्या करता रहता है? चक्कर लगाता रहता है। और प्रत्येक कक्षा की जो ऊर्जा लेवल होती है, प्रत्येक कक्षा की जो एनर्जी का लेवल होता है, वो प्यारे बच्चों सबकी निश्चित होती है। ये इन्होंने पहला कथन बताया था, ध्यान से देखिएगा। और उन ऊर्जा स्तरों को हम के एल एम एन से व्यक्त करते हैं या एक दो तीन चार करके व्यक्त करते हैं। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हो गई? सबसे पहली बात समझ में आई? तो पहली बात समझ में आई। तो प्यारे बच्चों अब हम बात करेंगे सेकंड कथन की। इन्होंने सेकंड कथन क्या कहा था? तो बोले थे कि इलेक्ट्रॉन केवल उन्हीं कक्षाओं में घूम सकता है, इलेक्ट्रॉन केवल उन्हीं कक्षाओं में घूम सकता है जिनका कोणीय संवेग N H upon two pi हो। जिनका कोणीय संवेग क्या हो प्यारे बच्चों? N H upon two pi. यानी कहने का मतलब है कि इलेक्ट्रॉन सभी कक्षाओं में नहीं घूमता, सिर्फ उन्हीं कक्षाओं में घूमेगा जिन कक्षा का कोणीय संवेग एन एच अपान टू पाई का क्या हो, पूर्ण गुणक हो प्यारे बच्चों, केवल उन्हीं कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन घूम सकता है, अन्यथा किसी भी कक्षाओं में नहीं घूमेगा। यानी कहने का मतलब है भैया इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग होता है यम इंटू we into क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, आर। तो ध्यान से देखिएगा, अगर हम यनवे कक्षा की बात करेंगे तो यहाँ यन, यनवा, यन, यन, यन लग जाएगा, बराबर क्या हो जाएगा, एन एच अपान क्या हो जाएगा, टू पाई। ये रहा किसी भी कक्षा के कोणीय संवेग का व्यंजक। ध्यान से देखिएगा, अब हम बात करते हैं जहां यन क्या है, यन बराबर एक दो तीन चार डॉट डॉट कर सकते हैं। यन को हम क्या कह सकते हैं प्यारे बच्चों, पूर्णांक कह सकते हैं। यन यहाँ पर क्या है, पूर्णांक है। ध्यान से देखिएगा, यन क्या है आपका प्यारे बच्चों, पूर्णांक है। और एच क्या है, प्लांक नियतांक है। एच क्या है, प्लांक नियतांक है, जिसकी वैल्यू छह दशमलव छह दो गुणित दस घाते माइनस चौंतीस होता है। ठीक, इतनी बात आपकी क्लियर हुई। यानी कहने का मतलब है कि अगर आपको लग रहा होगा कि इलेक्ट्रॉन इन सभी कक्षाओं में संक्रमण करता, इन सभी कक्षाओं में घूम सकता है, तो भैया केवल उन्हीं कक्षाओं में घूमेगा जिन कक्षाओं का ये कोणीय संवेग क्या होगा, N H upon two pi होगा। ठीक, क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई प्यारे बच्चों? अब हम बात करेंगे थर्ड की। थर्ड वाली बात क्या करा है कि जो इलेक्ट्रॉन होता है वो अधिकतर परमाणु में पाए जाने वाले अधिकतर इलेक्ट्रॉन अपनी न्यूनतम यानी अपनी न्यूनतम ऊर्जा स्तर वाले या न्यूनतम ऊर्जा कक्षाओं में रहते हैं। यानी कहने का मतलब है कि जैसे परमाणु में 100 इलेक्ट्रॉन पाए जा रहे हैं तो 80 इलेक्ट्रॉन 70 इलेक्ट्रॉन कहाँ पाए जाएंगे, न्यूनतम कक्षा में, अर्थात उस कक्षा में रहते हैं जहां ऊर्जा स्तर बहुत कम होती है। प्यारे बच्चों, ये इन्होंने का तीसरा कथन था। क्या करें कि साधारण रूप से इलेक्ट्रॉन परमाणु में न्यूनतम कक्षाओं में रहते हैं, अर्थात न्यूनतम कक्षा में रहते हैं। यह अवस्था इनकी मूल अवस्था भी कहलाती है। यानी इलेक्ट्रॉनों की उस अवस्था को हम क्या कहते हैं प्यारे बच्चों, मूल अवस्था कहते हैं। भैया आप ऐसे समझो कि भारत में अगर 100 इंसान, अगर आप शहर गए, आप मुंबई गए, वहां 100 व्यक्ति रह रहे होंगे, तो 100 व्यक्ति में से कोई 8 ही 10 व्यक्ति जो है अच्छे से अच्छे पोजीशन पे रह रहा होगा, बाकी सभी लोग तो अपनी मूल कक्षा यानी जहां कम कम हो वहां पर रहते हैं ना प्यारे बच्चों। तो यही है इनका तीसरा कथन। बोर के अनुसार कहने का मतलब है कि इलेक्ट्रॉन, सभी इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो सभी इलेक्ट्रॉन प्यारे बच्चों अपनी न्यूनतम कक्षा में रहते हैं, अधिकतम कक्षा में नहीं रहते प्यारे बच्चों। यह इसकी अवस्था मूल अवस्था कहलाती। कौन सी अवस्था कहलाती प्यारे बच्चों? मूल अवस्था कहलाती है। एक बात ध्यान से देखिएगा, जब कभी ऐसी ऐसी स्थिति आती है कि परमाणु को कहीं से ऊर्जा दी जाए, परमाणु के ऊपर से बाहर से ऊर्जा आरोपित किया जाए, तो ये जो मूल अवस्था के इलेक्ट्रॉन रहते हैं ये ऊर्जा पा जाते हैं। प्यारे बच्चों ध्यान से देखिएगा, ये जो मूल अवस्था का, एक मिनट, ये हमने नाभिक मान लिया, ये इलेक्ट्रॉन मान लिए, नाभिक, ये मूल अवस्था हो गई और ये इनकी उच्च ऊर्जा का स्तर हो गया। एक स्तर और बना लेते हैं, ध्यान से देखना। अब क्या होता है कि जब इलेक्ट्रॉन बाहर से ऊर्जा पा जाता है जब इलेक्ट्रॉन बाहर से ऊर्जा पाता है प्यारे बच्चों तो ये उच्च ऊर्जा वाले कक्षा में क्या होता है, चला जाता है। जैसे ही इलेक्ट्रॉन को बाहर से ऊर्जा मिलती है तो इलेक्ट्रॉन अपनी मूल अवस्था को छोड़कर उच्च ऊर्जा वाले कक्षा में क्या होते हैं, प्रवेश कर जाते हैं, उच्च ऊर्जा कक्षा में संक्रमण कर जाते हैं। तो कभी-कभी प्यारे बच्चों आपके एक नंबर के क्वेश्चन में पूछता है कि संक्रमण से आप क्या समझते हैं प्यारे बच्चों, तो ध्यान से बता, बताइएगा, ध्यान से लिख के आइएगा कि संक्रमण क्या होता है। इलेक्ट्रॉन का एक कक्षा से दूसरे कक्षा में जाना या निम्न कक्षा से उच्च कक्षा में जाना या उच्च कक्षा से निम्न कक्षा में आना ही संक्रमण कहलाता है। क्या इतनी बात क्लियर हुई प्यारे बच्चों? अब आपके एग्जाम में पूछा संक्रमण क्या है, प्रेम से लिख के चले आइएगा कि इलेक्ट्रॉनों का निम्न कक्षा से उच्च कक्षा में और उच्च कक्षा से निम्न कक्षा में आना ही संक्रमण कहलाता है। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई प्यारे बच्चों? तो ध्यान से आइए अपने टॉपिक पे। मैंने क्या बताया कि जब इलेक्ट्रॉन को बाहर से ऊर्जा मिलता है तो इलेक्ट्रॉन अपनी मूल अवस्था को छोड़कर उच्च अवस्था वाली कक्षा में चले जाते हैं और वहां ज्यादा देर तक प्यारे बच्चों रुकते नहीं। दस घाते माइनस आठ सेकंड, दस घाते माइनस आठ सेकंड तक वहां वो रुकता है और फिर से अपनी कक्षा में चला आता है। यहां नोट करने वाली पॉइंट ये है कि जाते समय प्यारे बच्चों जब ये निम्न कक्षा से उच्च कक्षा में जाते हैं तो ये ऊर्जा आपसे लेते हैं, ऊर्जा का उत्सर्जन नहीं करते बल्कि ऊर्जा का अवशोषण करते हैं। जब इलेक्ट्रॉन को आप ऊर्जा दोगे तभी ये निम्न कक्षा से उच्च कक्षा में जाने वाले, अन्यथा नहीं जाने वाले। अर्थात जब इलेक्ट्रॉन एक कक्षा से उच्च कक्षा में जाता है तो ऊर्जा का अवशोषण करता है और जब वहां से लौटने लगता है तो ऊर्जा का क्या करता है, उत्सर्जन करता है। प्यारे बच्चों ये बात मैं आपको समझाने वाला हूं। और वहां रदरफोर्ड ने क्या बताया था कि इलेक्ट्रॉन तो हमेशा ऊर्जा उत्सर्जन करता रहता है, ऐसा कुछ भी नहीं होता प्यारे बच्चों। तो ये रहा आपके बोर के परमाणु मॉडल, और बोर के परमाणु मॉडल के आधार पे रदरफोर्ड की जो कमियां थी, जो आपत्तियां थी, वो कमियां क्या हो गई थी, दूर हो गई थी। तो आप चाहो तो इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा। फिर हम बात करने वाले हैं हाइड्रोजन के सदृश के बोहर का परमाणु मॉडल। तो गाइस हमारी नेक्स्ट टॉपिक है जो कि एग्जाम के दृष्टि मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट है प्यारे बच्चों, और उतनी सरल भी हेडिंग है। अब आप अपने नोटबुक्स पे बना लो ये हेडिंग कि भाई आ गए आपके सर जी पढ़ा देंगे, आज के बाद ये कभी हार्ड नहीं लगने वाला प्यारे बच्चों, ध्यान से समझना। हाइड्रोजन सदृश यानी हाइड्रोजन को लेकर बोर, बोर का परमाणु मॉडल क्या था, हाइड्रोजन के जैसा भी कोई परमाणु हो उसके लिए बोर का परमाणु मॉडल क्या था प्यारे बच्चों। तो ध्यान से देखिएगा, उन्होंने माना कि माना कोई हाइड्रोजन का परमाणु है जिसके यनवी कक्षा में, जिसके यनवी कक्षा में कोई एक इलेक्ट्रॉन, कोई एक इलेक्ट्रॉन वीएन वेग से, वीएन वेग से क्या है, गतिशील है। वीएन वेग से क्या है, गतिशील है। तो ये चीज हम लिखेंगे, ये चीज यहां पर लिखेंगे। तो गाइस ध्यान से देखिएगा क्या कर रहा है। हम मान लेते हैं कि माना कोई एक हाइड्रोजन परमाणु, माना ये कोई एक हाइड्रोजन परमाणु है जिसमें, जिसके यनवी कक्षा में, यनवी कक्षा में कोई इलेक्ट्रॉन we one, V N वेग से, कितने वेग से, वी एन वेग से क्या कर रहा है, घूम रहा है। और इस कक्षा की त्रिज्या आर एन मान लेते हैं प्यारे बच्चों, और जो इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान है वो क्या मान लेते हैं, यम मान लेते हैं। इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान क्या मान लेते हैं, यम मान लेते हैं। तब, तब इस कक्षा का जो कोणीय संवेग होगा, तो कोणीय संवेग क्या कहता है, M, M into V into R बराबर एन एच अपान क्या हो जाएगा, टू पाई। अगर प्यारे बच्चों मुझे यहां से वी एन का मान निकालना है तो ये यम और आर एन नीचे चले जाएंगे, तो वी एन इक्वल टू कितना आ जाएगा, एन एच बटे टू पाई, और ये यम इंटू कितना आ जाएगा, आर एन, यम इंटू क्या हो जाएगा, आर एन हो जाएगा प्यारे बच्चों। इस प्रकार आपका वी एन का मान आएगा। ये समीकरण एक आप बनाइएगा। अब ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिए, इस इलेक्ट्रॉन और नाभिक के बीच लगने वाला बल, क्योंकि दोनों आपके आवेश हैं प्यारे बच्चों, तो दोनों आवेशों के बीच जरूर ना जरूर कुछ बल लगेगा। तो क्या लिख, लगने वाला बल, लगने वाला बल, तो एफ बराबर होता है प्यारे बच्चों वन बटे four pi epsilon naught Q one Q two, Q one यहाँ कौन है, जेड ई है और क्यू टू ई है, तो जेड ई इंटू ई बटे आर स्क्वायर, आर कौन है प्यारे बच्चों, यहाँ आर एन का स्क्वायर है, ठीक, ये हो गया। अब देखिए एफ बराबर क्या आ जाएगा, वन बटे four pi epsilon naught E E का गुना हो जाएगा तो जेड ई स्क्वायर बटे क्या हो जाएगा, आर एन का स्क्वायर हो जाएगा। ये समीकरण नंबर क्या मान लिए, दो मान लिए। ये इनके बीच विद्युत बल लग रहा है प्यारे बच्चों। अब इलेक्ट्रॉन वृत्ताकार चक्कर लगा रहा है, इलेक्ट्रॉन वृत्तीय गति कर रहा है, तो भाई वृत्तीय गति करने वाला वस्तु अभिकेंद्र बल उत्पन्न करता है। क्या उत्पन्न करता है, अभिकेंद्र बल। तो इलेक्ट्रॉन के वृत्तीय गति के कारण, वृत्तीय गति के कारण उत्पन्न, उत्पन्न अभिकेंद्र बल, उत्पन्न अभिकेंद्र बल। तो प्यारे बच्चों अभिकेंद्र बल का व्यंजक क्या होता है, एफ बराबर यम वी स्क्वायर, तो वी यहां नहीं बल्कि कौन है, वी एन का स्क्वायर होगा बटे आर, तो यहाँ आर एन हो जाएगा। ये समीकरण नंबर क्या हो गया प्यारे बच्चों, तीन। ध्यान से देखना, समीकरण दो का ये भी पक्ष बराबर है, समीकरण तीन का ये पक्ष बराबर है, तो दो और तीन का एक पक्ष बराबर है, तो ये दोनों भी आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। तो समीकरण दो और तीन से अभी क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, समीकरण दो व तीन से क्या हो जाएगा, ये दोनों पक्ष आपस में बराबर होंगे, एक बटे four pi epsilon naught Z E square बटे आर एन का स्क्वायर बराबर यम वी एन का स्क्वायर बटे क्या हो जाएगा आर एन. एक आर एन एक आर एन क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा प्यारे बच्चों। तो आपके पास क्या बचेगा, ध्यान से देखिए, वन बटे four pi epsilon naught Z E square बटे यहाँ आर एन बराबर यम, यहाँ जो वी एन है समीकरण एक से वी एन का मान रखने पर, तो वी एन का मान कितना है प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिए, यहाँ पर वी एन का मान है एन एच बटे एन एच बटे two pi M into R N आ जाएगा, ध्यान से, और इसका क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। इस बात को आपको ध्यान देना है, हमने केवल वी एन के स्थान पे मान रखा है। चलिए अब आगे हम उसको प्रसार कर देंगे भी, तो एक बटे four pi epsilon naught Z E square बटे कितना आर एन बराबर यम, एन का गुणा करें, एन का स्क्वायर करेंगे एन स्क्वायर, फिर एच स्क्वायर, फिर दो का गुणा करेंगे तो चार, यहाँ आ जाएगा पाई स्क्वायर, फिर आ जाएगा यम स्क्वायर, फिर टू आ जाएगा आर एन का स्क्वायर। देखिए ये यम ये यम से कैंसिल होगा, ये आर एन से एक आर एन कैंसिल हो जाएगा, और कुछ कैंसिल होंगे प्यारे बच्चों, बिल्कुल कैंसिल होगा। जैसे कि ध्यान से देखिए तो चार पाई से चार पाई कैंसिल हो जाएगा, ठीक, एक पाई से एक पाई कैंसिल होगा। अब जो बचा है वो पहले आप लिख लीजिए, यहाँ पर कौन बचा है, जेड ई स्क्वायर बटे एप्सिलॉन not केवल बचा है, उधर क्या बचा है एन स्क्वायर और एच स्क्वायर, यहाँ एक पाई बचा है और एक यम बचा है और एक को क्या बचा है, आर एन बचा है। अब मुझे आर एन का मान केवल चाहिए तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, ध्यान से देखिए, जैसे ही हम यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, Z E square into pi into M into आ जाएगा आर एन बराबर, उनका गुणा करेंगे तो एन स्क्वायर एच स्क्वायर और एप्सिलॉन not हो गए, ठीक। अब आर एन चाहिए तो इन सबको इधर कर देते हैं, तो आर एन इक्वल टू क्या आ जाएगा, N square H square epsilon naught पूरे के बटे क्या आ जाएगा, जेड ई स्क्वायर और इंटू पाई इंटू क्या हो जाएगा एम। तो ये रहा बोर के परमा हाइड्रोजन सदृश बोर का जो परमाणु मॉडल था, या हम कह दें कि इलेक्ट्रॉन जिस कक्षा में चक्कर लगाता रहता है उस कक्षा की जो त्रिज्या होती है वो इस इन सभी के क्या होती है, बराबर होती है। इस प्रकार प्यारे बच्चों हम निकाल सकते हैं, यहाँ पर ध्यान से समझिएगा, ठीक। अब अगर हम बात कर लें कि क्या मान लेते हैं प्यारे बच्चों, यहाँ पर इन सब की क्या कर लेते हैं, वैल्यू रख देते हैं। जैसे हमने क्या कहा कि n बराबर क्या मान लेते हैं, एक, यानी हाइड्रोजन के पहले कक्षा की त्रिज्या क्या होगी, हाइड्रोजन के पहले कक्षा की त्रिज्या क्या होगी, तो n बराबर हम एक मान लेते हैं और Z भी एक होता ही है क्योंकि हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक भी क्या होता है प्यारे बच्चों, एक होता है। तब तब जो ये आर वन होगा, तब जो आर होगा ना, तब जो बोहर की त्रिज्या आएगी प्यारे बच्चों, तब जो त्रिज्या आएगी हाइड्रोजन के पहले कक्षा की त्रिज्या, तो आप सब जब वैल्यू रख के हल करोगे ना तो आ जाएगा आपका एन क्या आएगा, जीरो दशमलव जीरो दशमलव पांच तीन एंगस्ट्रॉम, ये आ जाएगा। ध्यान से, ये आपको मिलेगी वैल्यू। जब आप यहाँ एक रखोगे, z बराबर एक होगा, तो इन सब का वैल्यू रखकर हल करोगे तो आपको इतना वैल्यू मिलेगा। क्या क्या करना है, एच का मान छह दशमलव छह दो गुणे दस घाते माइनस चौंतीस, एप्सिलॉन not का मान आप जानते ही हैं आठ दशमलव आठ पांच गुणे दस घाते माइनस सत्रह, फिर उसके बाद ई का मान एक दशमलव छह गुणे दस घाते माइनस उन्नीस, पाई का मान तीन दशमलव एक चार और मास ऑफ इलेक्ट्रॉन का भी वैल्यू। तो मास ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है प्यारे बच्चों नौ दशमलव एक गुणे दस घाते माइनस इकतीस के जी। तो ये सारे वैल्यू रखकर आप हल करोगे तो आपको ये पूरा के पूरा चीज मिल जाएगा। तो प्यारे बच्चों इस प्रकार आपका हाइड्रोजन सदृश जो बोहर का परमाणु मॉडल था वो यहाँ पर क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। एक बार हम इसको रिपीट कर लेते हैं, जहां आपकी कोई सस्पेंस रह गया होगा सारी डाउटें क्या हो जाएंगी, क्लियर हो जाएंगी। केवल अपने दिमाग में ये बैठाना है कि ये कोई हाइड्रोजन का परमाणु है जिसमें कोई एक इलेक्ट्रॉन है और हाइड्रोजन परमाणु की यनवी कक्षा में क्या कर रहा है, चक्कर लगा रहा है। इसका वेग कितना वीएन है, त्रिज्या कितनी है, आरएन है, ठीक भैया, और इसका द्रव्यमान क्या है, यम है। तो इस कक्षा का जो कोणीय संवेग होगा वो बोहर के परमाणु मॉडल से क्या होगा, कोणीय संवेग किसके बराबर होता है, N H upon two pi के। तो यहां से हमने किया तो इन दोनों को पक्षा इधर कर दिए, तो ये दोनों चीज इधर जाएंगे तो बटे में हो जाएंगे, तो वी एन बराबर क्या आ जाएगा, एन एच बटे two pi into M into R N हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों ये वी एन का मान आ गया, ये आपने दे दिया समीकरण एक। अब हम क्या करते हैं, करते क्या है, नाभिक व इलेक्ट्रॉन के मध्य लगने वाला बल, कैसे, क्योंकि ये भी एक प्रकार का आवेश है, ये भी आपका एक प्रकार का आवेश है, तो दोनों के बीच लगने वाला जो बल था वो हमने कूलाम के नियम से निकाल लिए। कूलाम के नियम से निकाला प्यारे बच्चों, तो हमको ये प्राप्त हुआ। अब इलेक्ट्रॉन वृत्तीय गति कर रहा है, इलेक्ट्रॉन कौन सा गति कर रहा है, वृत्तीय गति। तो भाई वृत्तीय गति के कारण तो अभिकेंद्र बल उत्पन्न होगा, तो अभिकेंद्र बल उत्पन्न हो गया एफ बराबर एम वी एन का स्क्वायर बटे आर एन।
इन दोनों समीकरण का एक पक्ष बराबर था, तो ये दोनों पक्ष भी आपस में क्या हो गए, बराबर हो गए। प्यारे बच्चों आगे हल कर कर हम लोगों ने आर एन का मान ये निकाल लिया। इस प्रकार आपका ये टॉपिक क्या होती है, समाप्त होती है और आज की क्लास भी समाप्त होती है। इस चैप्टर में प्यारे बच्चों केवल एक हेडिंग बची है, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे प्यारे बच्चों। तब तक के लिए आप वीडियो देखिए, एंजॉय कीजिए प्यारे बच्चों। और कहीं भी अगर कोई भी डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा। या तो ऐसा अभी तक मैंने जितनी physics पढ़ाई है, आपको अगर कोई भी टॉपिक लग रहा होगा कि सर ये टॉपिक छोड़ दिए हैं या ये टॉपिक आपको नहीं समझ में आया, तो आप उस कमेंट बॉक्स में उस कमेंट कर सकते हैं प्यारे बच्चों। जिन भी प्यारे विद्यार्थियों को जिस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, अब जिस टॉपिक पे वीडियो चाहिए उस टॉपिक पे वीडियो और उस टॉपिक पे न्यूमेरिकल आपको मिलेगा, परंतु आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना पड़ेगा प्यारे बच्चों। ठीक, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय Bharat। Thank you all dear student.